Hey guys, welcome to back my channel Farmer Bairad में आप सभी का स्वागत है। आज हम अनार में ग्रो कवर के बारे में बताएँगे कि ग्रो कवर का क्या फ़ायदा है, इससे क्या क्या मतलब नुकसान होने से बच जाते हैं अनार में। ये देखिए, ये हमारे एक ग्रो कवर लगाए हैं, कुछ हमने अकेले लगाए हैं, मतलब एक को पूरा काट के लगाया है और किसी को हमने ऐसे पूरे तीन तीन चार चार बार मतलब पौधों को लगाए हैं। तो इसमें फ़ायदा ये है कि इसमें होने वाला ये जो धूप छट्टा होता है, ये देखिए आप, ये जो धूप छट्टा है तो ये थोड़ा लेट लगाया है, इसलिए इसमें थोड़ी दिक्कत है। बाकी थोड़ा टाइम से लगाया होता है तो इसमें ग्रो कवर का यही फ़ायदा है कि धूप छट्टा नहीं होता है, और जो धूप छट्टा नहीं होगा तो इसका माल की क्वालिटी भी अच्छी होगी। और ये देखिए, ये हमने तीन पौधों के बीच में लगाया है और यहाँ पे देखिए हमने तीन तीन के और किसी में चार पौधों पे भी लगाया है। तो आगे चलिए आप, ये देखिए, ये हमने एक पौधे को ही लगाया है इसमें। ये देखिए आप, इसका एक का ये फ़ायदा है कि ये ग्रो कवर लगभग तीन साल तक चल जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है और ना फटता है, और इसको पौधा पूरा अच्छी तरह से ढक भी जाता है। और इसमें जो माल है, ये देखिए आप, जो अनार का माल है वो अच्छी क्वालिटी का रहता है अंदर की साइड, और कोई भी इसमें दागल वगैरह नहीं होता है, धूप चट्टा बिल्कुल भी नहीं होता है यदि आप टाइम से इसको इसके ऊपर लगाते हो तो। और इसकी उम्र भी हो जाती है, तीन साल इसकी वैल्यू हो जाती है। और आप जो ये दो दो या तीन तीन लगाते हो तो उसका ये नुकसान है कि आप में फटने की समस्या ज़्यादा रहती है, और बाकी ये बहुत लंबे समय तक नहीं चल पाते हैं। ये देखिए, और इसमें आप कितने भी आराम से अनार की कटिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आती, आराम से नीचे रह के अनार की कटिंग ले सकते हो। वरना जो एक एक होते हैं उनमें भी थोड़ी दिक्कत आती है, जब अनार की हार्वेस्टिंग होती है तो उस टाइम प्रॉब्लम आती है। ये देखिए, तो इसका फ़ायदा आपको कैसा लगा और आपको आप कैसे कवर लगाते हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और ये देखिए, ये धूप छट्टे और इसमें जो पाला गिरता है, जो दावा पाला बोलते हैं, वो भी थोड़ा कम हो जाता है। इससे चार या पाँच डिग्री टेम्परेचर ये जो ग्रो कवर है वो कम करता है। इसका जो पाला गिरता है उसमें पाँच छः डिग्री तापमान जो सर्दी का होता है उससे कम करके पौधे को अनार हुआ या फिर अन्य कोई भी सब्जी में आप या फ्रूटिंग सब्जी में आप इस ग्रो कवर को लगाते हो तो इसका बहुत बढ़िया बेनिफिट है। और ये देखिए, और इसमें जो ये घास आपको दिख रही है, ये जो घास है इसका रोल भी हमने घास को रखा यूँ है कि इसमें सर्दी थोड़ी कम लगती है और पाला कम गिरता है। इसका भी ये भी फ़ायदा है, जड़ें खुली नहीं है तो इससे ये क्या है कि पूरा ढका हुआ है तो इसमें भी सर्दी थोड़ी कम लगती है, तो ये भी बेनिफिट है इसका। और इसका भी रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है, ज़्यादा पाला नहीं गिरेगा तो आपकी फसल और भी अच्छी होगी। ये देखिए आप आगे, ये हमने पिछले साल लगाया तो इस तरह के ग्रो कवर फट भी गए थे। तो आप जितना हो सके तीन या चार पौधों में ही लगाएं। ज़्यादा राजस्थान में इधर हमारी हवाएं वगैरह ज़्यादा चलती है तो ये दिक्कत ज़्यादा आती है, इसलिए आप एक या एक या तीन पौधों पे ही लगाएं, इससे ये ज़्यादा आपको बेनिफिट है। बाकी देखिए आप कितने अच्छे ग्रो कवर है और इसका फ़ायदा भी बहुत अच्छा है। आप ज़रूर ट्राई करें, अनार में आपकी फसल सीधी दो गुना होगी।